मोदी जी का जराज जलवा देखिए जो लोग नैशनल एंथम के लिए खड़े नहीं होना चाहते थे जो लोग वंदे मातरम हमारा नैशनल सौंग नहीं गाना चाहते हैं जिन लोगों को लगता है कि भारत मता की जै बहुत कम्यूनल है वो लोग रातो रात हमारे देश के नैशनल एंबलम के डिजाइन में बहुत इंटरेस्टेट हो गया है शेर ने जरा सा अपना मूँ क्या खोल दिया सारे गीदड़ों की फट गई मुझे लगता है कि वो नाराज इसलिए है क्योंकि उनको इस डिजाइन के बदले ये डिजाइन चाहिए था पार्लिमेंट बिल्डिंग पे आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये जो मेल्डाउन हो रहा है ना इसका एक और भी गहरा कारण है ये कारण किसी भी सोसाइटी में सिंबलिजम की इंपोर्टन्स से जुड़ा हुआ है क्यों मोदी जी इस सिंबलिजम को अच्छी तरह समझते हैं और क्यों इस बात से ऑपोजिशन की जलती है हलो हलो और शाम शर्मा शो के इस एपिसोड में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ सिंबलिजम का CEO शाम शर्मा आज मुझ से जुड़ने के लिए आज का इपिसोड देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और आप सब को एक सकिल अपना देखिए मुझे पता है थोड़ा सा डिले हुआ है लेकिन आपने जो सिविलाइजेशनल आर्ट कॉंपटिशन में एंट्रीज भेजी हैं उसके लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद अगले हफ़ते विनर्स और सारे का सारा सिविलाजेशनल आर्ट का आपके पेशन्स के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद तो जो इंडिया की नई पार्लेमेंट बिल्डिंग बन रही है उसका सबसे पहला पार्ट यानि हमारे देश के नैशनल एंबलेम का अपडेट डिजाइन का हाल में ही सबसे ने एक यग्य के साथ उठगातन किया उपोजिशन की इस समय पर इतनी बुरी हालत हो रखी है कि इतनी छोटी सी बात पर भी उनके मेल्टवन शुरू हो गया विद धी उपोजिशन्स्लमिंग इन गवर्मन वर वर लेज़िटल इज़िटल आशनल शिमॉब अरे बाप रे यार इन लोगों का रियक्शन देखे किसम से ना मेरे दिमाग में एक बच्चे का रियक्शन आ रहा है महुआ जी तो शेर को देखके सही में डर गई आप देखिए कि किस तरह से चैन्नाई सुपर किंग्स का ये एंबलेम भी हिंदुत्वा टॉक्सिक मैस्किलिनिटी और ब्राहमनवार्थ को बढ़ावा देता है सारे के सारे चैन्नाई सुपर किंग सपोर्टर्स को शरमानी चाहिए उतना ही नहीं अगर आपको जेम्स बॉन्ड की कोई भी पिक्चर पसंद है तो याद रखिए कि जेम्स बॉन्ड की जो फिल्मे है वो MGM बैनर में बनाई जाती है तो अगर आपने जेम्स बॉन्ड की कोई भी फिल्म ये MGM बैनर की कोई भी फिल्म देखी है तब भी आपको शरमानी चाहिए कुछ लोग बोल रहे हैं कि भाई ये जो नया एंबलेम है इसमें शेर के दात क्यों दिखाये जा रहे हैं इतने अग्रेसिव तरीके से क्यों दिखाया गया है शेर को यार ऐसे आर्ग्यूमेंट सुनके असली शेर खुद सोच रहे होंगे नी मतलब शेर के नुकीले दात अगर नहीं दिखाये तो क्या दिखाये आईसे दात दिखाये ऐसी शेर की फोटो लगा दे पार्लेमेंट बिल्डिंग की छट पे तब आएगी कलेजे को ठंड़क आपको एक मैडम ने तो यहां तक कह दिया के नैशनल एंबलेम को ज़रा सा भी चेंज करना देश से गदारी है शरम करो पॉप और इस वेल्डाउन की सबसे फ़नी बात यह है कि अगर आप ओरिजिनल एंबलेम को देखेंगे तो ओरिजिनल एंबलेम में आप क्लियरली देख सकते हैं कि शेर का मूँ खुला हुआ है शेर के दात दिख रहे हैं और शेर दहाडने की मुद्रा में खड़ा है ताकि दहाड कर चारो दिशाओं में धर्म को फैलाया जा सके जिन लोगों को पॉलिटिशन्स के इफ्तार पार्टी से कोई प्राब्लम नहीं है जिन लोगों को पॉलिटिशन्स के अजमेर दरगाह में चादर चढ़ाने से कोई प्राब्लम नहीं है वो लोग आज कह रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टीस को रिलिजन्स से बाहर रहना चाहिए ओवेसी साहब कह रहे हैं कि रिलिजन्स और पॉलिटिक्स को मिक्स करके मोदी जी ने कॉंस्टिटूशन का उलंगन किया है जो भाइसा पूरे भारत में बिना मूच के घूंते रहते हैं जिनकी पार्टी का नाम है All India मजलिसे इतिहादल मुस्लिमीन यानि All India Council for Unity of Muslims जिनके रैलियों में हमेशा अल्ला हुआकबर के नारे लगते रहते हैं वो मोदी जी को Constitution सिखा रहे हैं और Separation of Powers के बारे में सिखा रहे हैं अगर यही करना है तो कल माग जकरभग को भी अपना Private Information कैसे सेफ रखा जाए इस पर TED Talk देने के लिए बुला लेते हैं कलिमरान खान को भी देश की Economy कैसे Manage की जाती है इसके उपर दूसरे देशों को स्पीच देने के लिए बुलाना चाहिए इसी लिए तो OVC सहाब के भाई कह रहे थे के 15 मिनिट के लिए पुलीस हटा दो क्योंकि उस 15 मिनिट में वो पूरे देश को सेकुलर बनाना चाहते थे और Constitution सिखाना चाहते थे अमेरिका के सिटिजन बहुत नाराज हैं कि भारत का प्राइम मिनिस्टर पूजा कर रहा है बाइद वे भाई सहाब अमेरिका में खुद देख लीजिए कि प्रेजिटन को कैसे स्वेर इन किया जाता है फ्रांस जब अपने वेपन्स दूसरे देशों को बेचता है तो उन वेपन्स को फ्रांस के प्रीस्ट ब्लेस करते हैं United Kingdom की Government का Official Church है तो वो सारे देश अपने कल्चर को फॉलो करे तो कोई तकलीव नहीं है लेकिन मोधी अगर पूजा कर दे तो जान दे देंगे कसम से इन लोगों को हिंदू कल्चर से इतनी नफरत है कि अगर टिंडर पे भी इनको एक पूजा नाम की लड़की दिखी जाना तो ये लेफ्ट स्वाइप कर देंगे मुझे तो कभी कभी लगता है कि जैसे भारत में योगा डे ओर्गनाइस किया जाता है एक बार मोधी जी को ब्रीधिंग डे और्गनाइस कर देना चाहिए एक दिन में सारे का सारा ओपेजिशन खतम हो जाएगा सोची ज़रा एक सेकिंड के हमारे देश के कल्चिरल आइकॉंज गांधी जी का फर्जी एहिंसा और नहरू जी के फर्जी पंच शील के कॉंसेप्स को क्यों बनाया गया कृष्ण देवराय क्यों नहीं है अरे भई शिवाजी क्यों नहीं है जिन्होंने इंडिया से इस्लामिक सामराजवाद को खतम किया और अंग्रेजों के दिल में सही माइने में डर पैदा किया सोचिये जरा एक समय कि हमारे देश में इस्लामिक घुसपैटियों को हीरोस की तरह क्यों दिखाया जाता है जबकि भारती ये शेर दिल जिन्होंने अपनी जान पर खेल के भारत की रक्षा की उनके बारे में हमारी टेक्सबुक्स बात ही नहीं करती और बात भी करती है तो उनको रेबल्स बोला जाता है सोचिये सरा एक सेकंड कि जब हमको शीराम के बारे में बताया जाता है तो सिरफ ये क्यों बताया जाता है कि शीराम ने तो सबको प्यार करना सिखाया है लेकिन ये क्यों नहीं बताया जाता कि धर्म की रक्षा के लिए और सीता माता की आन के लिए श्री राम ने युद्ध भी किया और रावन का वध भी किया देखिये इस सब के पीछे कारण ये है कि भारत का जो मार्क्सिस्ट और शांती दूतों का नेक्सस है वो चाहता था कि हिंदूों को हमेशा कमजोर और अपने कल्चर में शर्मसार बना कर रखा जाए क्योंकि जब तक हिंदूस्तानियों को ऐसे रखा जाएगा तब तक ये मार्क्सिस्ट और शांती दूतों का जो नेक्सस है ये पावर में रह सकता है क्योंकि सोचिए इस नेक्सस का क्या होगा जब हिंदूस्तानी भगवा पिल लेकर अपनी आखे खोलेंगे तो तब इनका वक्त बदलेगा जस्बात बदलेंगे पूरे का पूरा समय बदल जाएगा क्योंकि तब हिंदुस्तानी बोलना शुरू करेंगे कि मंदिर गवर्मेंट कंट्रोल में क्यों है लेकिन चर्च और मस्जिद क्यों नहीं है हिंदू कानूनों के साथ छेड़खानी क्यों होती है लेकिन मुस्लिम परसनल लौ के साथ चेड़खानी क्यों नहीं होती। अगर हम One Nation, One Constitution में विश्वास रखते हैं, तो जम्मू कश्मीर में Article 370 क्यों लगाया गया। हिंदूओं को उनका राम मंदिर वापस क्यों नहीं मिलना चाहिए। हिंदूस्तानियों को उनकी सच्ची हिस्ट्री क्यों नहीं सिखाई जा रही है। हिंदूस्तानी पीस्फुल कम्यूनिटी से डी रैडिकलाइजेशन की डिमांड क्यों नहीं कर सकते। अगर दुश्मन देश हम पर अटैक करता है तो हम उनके घर में घुसके सर्जिकल स्ट्राइक क्यों नहीं कर सकते। देखिए हमारे कल्चर में हर एक इनसान के पास चारो वर्णों के गुण होने चाहिए। यानि सेवा, ग्यान, अर्थ और क्षत्रिय धर्म। हिंदुस्तानी आज सेवा करने में ग्यान और अर्थ अर्जित करने में तो बड़े माहिर हैं। लेकिन पहले अंग्रेजों ने और उसके बाद मार्क्सिस्टों ने हिंदुस्तानीों के दिमाग से क्षत्रिय धर्म पूरी तरह से निकाल फेका है। जिस दिन हिंदुस्तानी अपने क्षत्रिय धर्म को वापस सीखेंगे उस दिन हिंदुस्तान की काया पलट हो जाएगी। जिस दिन हिंदुस्तानी उस एंबलेम को देखें और अपने क्षत्रिय धर्म को याद करें। वो इस एंबलेम को सपोर्ट करेंगे और पूजा को सपोर्ट करेंगे। जबर्दस्ती दो हफते तक मोदी जी को गरी आएगा। उसके बाद इलेक्शन में जाकर सोचेगा कि भाईया हमको कोई वोट क्यों नहीं देता। और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये जो नए एंबलेम का स्टाइल है ये आपको पसंद है आपको इससे कुछ प्रॉबलम है अगर प्रॉबलम है तो क्या प्रॉबलम है नीचे अपने कॉमेंट्स हुजे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आप हाल में ही हुए अजमेर दरगाह में 90% विजिटर्स की जो कमी हुई है उससे जो मेलडाउन हुए है और उससे क्या हमको सबक सीखना चाहिए उसके बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करके वो वीडियो भी जरूर देखें शाम शर्मा श